फ्रेंड्स, आप कैसे हो? मैं आपको एक लेटेस्ट अपडेट देने वाला हूँ जो कि रीट एग्ज़ाम की कट ऑफ को लेके है। फ्रेंड्स, आप बहुत सारे बच्चे डाउट में होंगे कि क्या रीट एग्ज़ाम की कट ऑफ हाई जाने वाली है या लो जाने वाली है। फ्रेंड्स, इसकी पूरी डिटेल बताऊंगा आपको, एग्जैक्ट कट ऑफ बताऊंगा कि आपकी कट ऑफ इतने से इतने तक रहेगी। प्लस में फ्रेंड्स आपकी वैकेंसी क्या इंक्रीज़ होगी उसको लेके भी लेटेस्ट अपडेट बताऊंगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स लेटेस्ट अपडेट के लिए। जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो जो आपकी रीट परीक्षा थी फ्रेंड्स, ये 26 सितंबर को समापन हो गया था फ्रेंड्स। ये परीक्षा जो हो गई थी रीट एग्ज़ाम 2021 फ्रेंड्स, अब रीट एग्ज़ाम को लेकर क्या कहा जा रहा है फ्रेंड्स वो मैं बता देता हूँ आपको। आप देख सकते हो राजस्थान हाई कोर्ट ने रीट लेवल फर्स्ट में बी सी टी ए डी अभ्यर्थियों को ही योग्य माना है। इससे बीएड की योग्यता रखने वाले करीब 9 लाख अभ्यर्थी लेवल वन के लिए अयोग्य होकर बाहर हो गए हैं। कोचिंग एक्सपर्ट का तर्क है कि बीएड डिग्री धारियों के लेवल वन से बाहर होने के कारण लेवल टू में कंपटीशन बढ़ जाएगा। लेवल वन में कम मार्क्स लाने वाले अभ्यर्थियों को भी मौका मिलेगा, इसलिए कट ऑफ कम रहेगी। फ्रेंड्स, ये कंफर्म है कि आपकी कट ऑफ कम रहने वाली है, इनकी तरफ से जो अपडेट दी जा रही है। अब बात रही फ्रेंड्स आपकी कट ऑफ कितने से कितने के बीच में रहेगी फ्रेंड्स, ये मैं आपको लेटेस्ट अपडेट बता रहा हूँ। फ्रेंड्स, आपकी जो कट ऑफ रहने वाली सामान्य वर्ग के लिए 118 से 125 रहने वाली है और लेवल टू में आपके सामान्य वर्ग के लिए 124 से 125 रहने वाली है। अब फ्रेंड्स बात रही कट ऑफ के लेकर, आपको मैं कट ऑफ बता दी फ्रेंड्स, और बाकी अलग अलग कैटेगरी वाइज है फ्रेंड्स कट ऑफ आप देख सकते हो। एस ओ बी सी वालों के लिए 110 से 123 रहने वाली है और जो फ्रेंड्स आपकी S C S T candidate है उनके लिए जो कट ऑफ रहेगी फ्रेंड्स 103 से 110 के बीच में रहेगी जो कट ऑफ रहेगी। अब बात रही फ्रेंड्स पद बढ़ने की, आप देख सकते हैं वर्गीकरण किया जाएगा, इसके आधार पर पदों का पता लगा सकेगा। फिलहाल इकतीस हज़ार पद तय है फ्रेंड्स, ये तो कंफर्म है कि आपकी इकतीस हज़ार पद ये कंफर्म है। इसके बाद आपके अगर पद बढ़ने के चांस हुए तो फ्रेंड्स वो भी बढ़ाए जाएंगे। आप देख सकते हो ये कट ऑफ आपकी ये रही, जनरल 110 से 126, ई डब्ल्यू एस 104 से 116, ओ बी सी 106 से 118, एम बी एस वाले 104 से 115 friend, S C S T candidate का देख सकते हो फ्रेंड्स मैंने जो बताया 103 से 111 और 101 से 110 के बीच में फ्रेंड्स ये कट ऑफ रहेगी फ्रेंड्स। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स।